इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं एसएमई आईपीओस के बारे में। जी हाँ, तो देखिए मेन बोर्ड के तो आईपीओ काफी सारे ज्यादा जा चुके हैं, लेकिन अभी राइट now SME IPO का काफी ज्यादा ट्रेंड हो रहा है और उसके अंदर लिस्टिंग गेन जो है हंड्रेड परसेंट से भी ज्यादा आपको देखने को मिल जाते हैं। तो उसके अप्लाई करने के क्या रूल्स है, सेल करने के क्या रूल्स है, एसएमई आईपीओस क्या होते हैं, क्या टिप्स और ट्रिक्स होती है, कहाँ पे किस वेबसाइट पे आप जो है एसएमई आईपीओ को चेक कर सकते हैं, उनका ग्रे मार्केट प्रीमियम कितना चल रहा है, उसके अंदर डिमांड कितनी चल रही है, ये सब आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा। तो गाइस ये सारी जानकारी देने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। तो देखिए गाइस, सबसे पहले अगर मैं एसएमई आईपीओस की बात करूं तो इसका सिंपल सा मतलब है, एसएमई का मतलब है स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस। तो यहाँ पे जो मार्केट कैप जिनका जो है एक करोड़ से पच्चीस करोड़ के बीच में होता है, वही कंपनी यहाँ पे लिस्टेड होती है। लिस्टिंग जो है बीएसई के एसएमई प्लेटफॉर्म के ऊपर और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के इमर्ज प्लेटफॉर्म के ऊपर होती है। यहाँ पे भी दो कैटेगरी होती है, एक होती है स्मॉल एंटरप्राइज, एक होती है मीडियम एंटरप्राइज। जो स्मॉल एंटरप्राइज होती है उसके अंदर बिजनेस के अंदर जो इन्वेस्टमेंट साइज है वो एक करोड़ से दस करोड़ के बीच में होता है और टर्नओवर उनका पांच से पचास करोड़ के बीच में होता है। वहीं पे मीडियम एंटरप्राइज का जो है इन्वेस्टमेंट जो साइज होता है बिजनेस के अंदर वो दस से पचास का होता है और टर्नओवर जो है पचास से ढाई सौ के समथिंग होता है। अब देखिएगा इस यहाँ पे आईपीओ की जो एप्लीकेशन साइज है वो मिनिमम यहाँ पे आपके पास एक लाख रुपए तो होना ही चाहिए। ऐसा नहीं कि चौदह पंद्रह हजार रुपए से काम चल जाएगा। यानी इसके अंदर अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो एक लॉट के अंदर इतने शेयर्स होते हैं कि वो हमेशा एक लाख रुपए के ऊपर ही मिलेंगे आपको रिटेल कैटेगरी के अंदर। तो यहाँ पे अगर मैं सिंपली अप्लाई रूल्स की बात करूं तो जैसे हमारा मेन बोर्ड आईपीओ के अंदर चलता है वैसे भी यहाँ पे सेम कॉन्सेप्ट है। रिटेल के अंदर वहां पे आप चौदह पंद्रह हजार के अंदर एप्लीकेशन लगा सकते थे, लेकिन यहाँ पे रिटेल में एक लाख रुपए मिनिमम होना ही चाहिए, जिसके अंदर आपका एक लॉट साइज यहाँ पे जो है कंसिडर किया जाता है। एच एन आई की बात करो तो यहाँ पे भी सेम कहानी है, एस एच एन आई है, बिग एच एन आई है, और यहाँ पे भी वही चीज़ है कि दो से दस लाख की एप्लीकेशन हो गई, दस लाख के बियॉन्ड लगाना चाहते हैं तो बिग एच एन आई के अंदर हो गया। और यहाँ पे भी अगर आप लकी रहते हैं और अगर आपको अलॉटमेंट वगैरह मिलता है तो मिनिमम दो लाख के वर्थ ऑफ the share जो है लॉट साइज जो है आपको यहाँ पे मिल जाता है। बाकी रिटेल के अंदर एक लॉट तो आपको मिलता ही है और वहां पे भी आपको ऑब्वियसली बात है लक वगैरह होना चाहिए। जैसे एग्जाम्पल देना चाहूँ, अभी राइट now ये एक की सिनर्जी करके आईपीओ है, ये चल रहा है, तो यहाँ पे आप एप्लीकेशन लॉट्स में देख सकते हैं। यहाँ पे चित्तौड़गढ़ जो वेबसाइट है आपको किसी भी एसएमई आईपीओ के अंदर किस किस कैटेगरी के अंदर जो है कितने लॉट्स वगैरह है, ये सब कुछ आपको इजीली यहाँ पे जो है एक्सप्लेन कर देता है। अब गाइस अगर मैं अप्लाई करने का मेथड बताऊं तो यार बहुत सारे ब्रोकर आपको ये चीजें प्रोवाइड कर देते हैं। जैसे अगर मैं एंजल वन की बात करूं तो अच्छी बात है, एंजल वन आपको कितना सब्सक्रिप्शन हो चुका है उस आईपीओ का वो भी आपको बता देता है और यहाँ पे इजीली वन क्लिक के अंदर यूपीआई के थ्रू आप एसएमई आईपीओ के अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ग्रो आपको भी राइट now ये फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं करता, वहां पे एएसबीए से अप्लाई करना पड़ेगा। जीरोधा के अंदर आपको फिर भी ये स्टिल ये चीजें मिल जाएगी। और अगर आपका डीमैट अकाउंट भी एंजल वन के अंदर नहीं है तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां पे आप Zero Cost और जीरो एमसी के साथ में अकाउंट ओपन कर सकते हो। अब गाइस बात कर लेते हैं हम लोग सेलिंग रूल्स के बारे में। तो देखिए यहाँ पे सबसे बड़ा जो इश्यू होता है, एक तो लिक्विडिटी का इश्यू होता है और यहाँ पे अपर और लोअर सर्किट भी यहाँ पे इश्यू होता है। उसका देखिए सिंपल सा रीजन है, यहाँ पे अगर आपको आईपीओ लग जाता है तो यहाँ पे आपको जब बेचना हो तो पूरा का पूरा लॉट यहाँ पे बेचना पड़ेगा।
ऐसा नहीं होगा कि आप शेयर वाइज यहाँ पे निकाल सको, यानी आपका मन हुआ कि मैं चलिए दस पंद्रह हजार रुपए के शेयर निकाल के प्रॉफिट जो अपना बुक कर लेता हूँ। यानी कि अगर मान लीजिए आपका दो हज़ार शेयर का लॉट साइज अगर आपको मिल चुका है तो अगर आपको बेचना है तो पूरे के पूरे दो हज़ार शेयर का लॉट साइज ही आपको मिनिमम एक लॉट यहाँ पे जो है निकालना ही पड़ेगा। अब गाइस ऑब्वियसली बात है, अगर आप इतना लॉट साइज यहाँ पे निकाल रहे हैं तो यार सामने वाला जो बायर है उसकी कैपेसिटी भी तो होनी चाहिए खरीदने के लिए। तो यहाँ पे लिक्विडिटी का कभी-कभी आपको इशू आ सकता है। यहाँ पे जो बेस्ट चीज मानी जाती है, लोग ये कहते हैं, एडवाइस ये करते हैं एक्सपर्ट वगैरह लोग, कि अगर आपको SME IPO मिलता है तो अगर आपको कंपनी के ऊपर ज्यादा कॉन्फिडेंस वगैरह नहीं है और आपने केवल लिस्टिंग गेन के लिए अप्लाई किया था तो हमेशा प्री ओपन मार्केट के अंदर ही आपको बेच देना चाहिए। अब गाइस जो प्री ओपन मार्केट है वो नौ से नौ पैंतालीस के बीच में खुलता है। जी हाँ, तो यहाँ पे आप जो है एक लिमिट ऑर्डर लगा सकते हैं और यहाँ पे ये कहा जाता है कि यहाँ पे हमेशा आपको कॉस्ट प्राइस के ऊपर लगाना चाहिए। मतलब मान लीजिए अगर आपका शेयर का प्राइस हंड्रेड रुपीज का है तो अगर आपने लिमिट ऑर्डर हंड्रेड रुपीज का लगा रखा है और नौ पैंतालीस से दस के बीच में जब मार्केट जो है बेसिकली आपके ऑर्डर को जो यहाँ पे आ, मैच करना जब शुरू करता है, तो अगर मान लीजिए प्राइस जो है अगर एक सौ बीस हुआ, एक सौ पचास हुआ, दो सौ हुआ, ढाई सौ हुआ, तो आपने अगर लिमिट ऑर्डर हंड्रेड का लगा रखा है तो उसी के ऊपर यहाँ पे आराम से एग्जीक्यूट हो जाएगा। लेकिन अगर आपने लिमिट ऑर्डर यहाँ पे हंड्रेड ही लगा रखा है और लेट सपोज प्राइस जो ओपनिंग है, जो मैचिंग है, वो मान लीजिए आईपीओ जो है अस्सी नब्बे पे खुला तो आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं होगा। यानी सिंपल सी बात है, कॉस्ट के ऊपर जो है आपको हमेशा प्रॉफिट ही होगा, मतलब ज्यादा यहाँ पे लालच नहीं करना है, प्री ओपनिंग मार्केट के अंदर ही अपने शेयर्स या अपने लॉट्स को यहाँ पे निकाल देना है। गाइस बात करते हैं कि SME IPOs वगैरह उनके जीएमपी वगैरह आप कहाँ चेक कर सकते हैं, तो यार उसके लिए बेस्ट वेबसाइट है चित्तौड़गढ़ की। यहाँ पे आपको सारे के सारे जो है SME IPO कब ओपन हो रहे हैं, कब क्लोज वगैरह हो रहे हैं, क्या इश्यू साइज है, ये सारी डिटेल्स देखने को मिल जाती है। और आजकल तो यार इन्होंने यहाँ पे जो है लॉट साइज कैलकुलेटर भी दे रखा है, तो इससे आप इजीली जो है यहाँ पे अंदाजा लगा सकते हैं कि रिटेल के अंदर मैं इतने लॉट अप्लाई कर सकता हूँ, एचएनआई में मैं इतने लॉट अप्लाई कर सकता हूँ। इसके साथ में गाइस यहाँ पे आपको जीएमपी का भी सेक्शन मिल जाता है, जहाँ पे आप जो है सारे की सारी कंपनियों के रियल टाइम बेसिस पे जो भी जीएमपी वगैरह चल रहे होंगे, ग्रे मार्केट जो भी प्रीमियम चल रहा होगा वो भी आपको दिखाई देगा। और एसएमई के अंदर आपका पैसा भी यहाँ पे ज्यादा बड़ा लगा होता है, तो हमेशा एटलीस्ट यार फोर्टी परसेंट के अबाउट जीएमपी वाले आईपीओ को ही यहाँ पे आपको कंसीडर करना चाहिए। इसके अलावा गाइस अगर यहाँ पे मैं सब्सक्रिप्शन स्टेटस वगैरह की बात करूँ तो वह आप एनएसई की वेबसाइट वगैरह के ऊपर चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे सिंपली तरीके से आपको डिमांड ग्राफ देखने को वगैरह को मिल जाएगा। और इसके अलावा आपको चित्तौड़गढ़ वाली वेबसाइट वगैरह भी नीचे बॉटम में जाएंगे तो यहाँ पे आपको सब्सक्रिप्शन टाइम्स वगैरह देखने को मिल जाता है। तो देखिए गाइस अगर मैं ओवरऑल यहाँ पे समराइज करना चाहूँ तो यहाँ पे SME IPO के अंदर अलॉटमेंट का जो प्रोसेस होता है जैसे रिटेल के अंदर होता है वही सेम यहाँ पे फॉलो रहता है। बस यहाँ पे फर्क इतना सा है कि आपके पास में थोड़ा सा मोटा पैसा होना चाहिए। यहाँ पे अगर आपको मिनिमम एप्लीकेशन लगानी है तो एक लाख रुपए के बियॉन्ड तो लगेगी लगेगी। साथ में जब आप यहाँ अपने शेयर्स वगैरह को निकालना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको पूरा का पूरा लॉट निकालना पड़ेगा। तो उस केस में यहाँ पे आपको प्री ओपन मार्केट के अंदर ही एग्जीक्यूट कर लेना चाहिए, क्योंकि अगर आप लंबे समय तक होल्ड किया तो पैसा भी आपका मोटा लगा हुआ है, तो ज्यादा भी ऊपर नीचे शेयर हुआ, मान लीजिए लोअर सर्किट निकल गया यहाँ पे, तो आपको काफी ज्यादा यहाँ पे नुकसान वगैरह भी हो सकता है। तो guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए।